रेड बटन दबाकर मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हाई अब्रिवान मैं शांती स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे कुकिंग चानल कुक विद एसस में आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गारलिक ब्रेड यह एक ब्रेकफास में बहुत ही अच्छा औप्शन है साथी आप इसे इवनिग स्नैक्स में भी इन दोनों के यूज और जूब बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम लैसुन की कलिया ले ले लेंग मैंने यहाँ पर पांच ली है और इन्हें अच्छे से छील लेंगे इसके बाद एक greater लेंगे और उसका जो सबसे छोटा बाला size होता है वहाँ से हमें इसे grate करना है तो जो भी lesson हमने लिये हैं उन्हें हम grate कर लेंगे ग्रेट करते वक्त थोड़ा साफधान रहें अपनी उंगलियों को आसानी से और बहुत धीरे धीरे इस पर चलाएं ताकि आपका हाथ कटने से बचे तो थोड़ा साफधानी बढ़ते इस समय तो यहां पर यह जो लेसुन है वो कद्दुकस हो गया है अब अब एक कटोरी ले अब आधे गंटे पहले आप बटर को फ्रिज से बाहर निकाल लें अब इसमें जो लेसुन हमने कद्दुकस करके रखे थे ही तो डाल लें बारी कटा हुआ हुआ अधाया भी डाल देंगे इसमें हम बारी कटी हुई हारी के हैं अब को आप जो सीजनिंग Nepेटि भो cowardाyty की पीजनिंग डालके 210 चाहिए तो आप हर्बस वाली जोसीजनिंग confusing डाल सकते हैं अरी flame ओर फेजियन थो अपने स simples आज़ती पी अब हम लेंगे दो पीसेस ब्रेड के तो पहले एक पीस पर हम जो ये मिक्षर है इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे एक चम्मच की हेल्प से आप इसे स्प्रेड कर लीजे तो जब अच्छे से स्प्रेड हो जाए तो इसे हम रख देंगे और जो दूसरी वाली ब्रेड है इसके ऊपर हमें रखना है मौजरोला चीज ये जो चीज है इसी तरीके से मुझे मार्केट में मिल गई थी ये चोटे-चोटे क्यूब्स में भी एवलेबल है आप चाहें तो जब वह लगाया था वह इसके ऊपर रख देंगे अब अब एक तव को गयास पर गरम कर लेंगे और जो हमारी ब्रेज है उसे हम तबे पर रख देंगे जिस साइड हमने मिक्शर लगाया है उसी साइड इससे पलट कर तबे पर रख देंगे और एक से डिएड़ मिनिट के लिए इससे सेख लेंगे अब जो यूपर वाली साइड है वो बिल्कुल ब्लैंक है तो वहाँ पर फिर से हमें जो हमारा डेट से दो मिनिट बाद अब हम इसे पलट लेंगे और जो यह वाली साइड है उसे हम पकने के लिए नीचे की तरफ कर देंगे तो देखें नीचे की जो साइड है वह अच्छे से पक गई है किती क्रिस्पी लग रही है और इसे तरीके से जब दोनों साइड से यह अच्छे से क्रिस्पी हो जाए तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और सर्फ करने के लिए आप इसके चार पीस्तस कर सकते हैं तो मैं आपको दिखा देते हूं कि जो अंदर हमने चीज इसमें डाली थी वह मेल्ट हुई है या नहीं आप इसे चीज डेप या फिट मैटो सॉस के साथ सर्फ कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगती है एक बार जरूर ट्राइ करिएगा तो देखिए जो चीज है वो मेल्ट हो गई है बहुत ही आसानी से तो कैसी लगी आपको ये वीडियो मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा साथ ही आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं लिंक में डिस्क्रि झाल